हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि पैरट के क्या क्या विशेषताएँ होती हैं या कहें उनके बिहेवियर में ऐसी क्या सी चीज़ होती हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, जब भी हम कोई पैरट पालने वाले होते हैं तो हमें उसके बिहेवियर के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए कि उसका बिहेवियर किस तरह का होता है। सबसे पहली जो चीज़ होती है जो हमें अट्रैक्ट करती है वो है उसका प्यारा सा बोलना। जी हाँ, जितने भी पैरट होते हैं वो बहुत ही वोकल होते हैं, उनको बोलना काफ़ी अच्छा लगता है और उनका बोलना जो है वो हमें भी काफ़ी अच्छा लगता है। जो भी वर्ड हम लोग उनको बोलना सिखाते हैं या घर में कुछ इस तरह के वर्ड्स जो ज़्यादा से ज़्यादा बोले जाते हैं, वर्ड्स को पैरट बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं और बहुत जल्दी बोलना सीख जाते हैं। हाँ, बहुत जल्दी का मतलब ये है कि कोई कोई बर्ड जल्दी बोलना सीखता है, कोई देर में बोलना सीखता है, लेकिन थोड़ा बहुत हर बर्ड बोलता ज़रूर है। तो इनका जो बोलना होता है वो इनका सबसे प्यारा बिहेवियर होता है। ये बहुत ही पॉजेसिव होते हैं, यानी कि जिससे भी इनका बॉन्ड सबसे ज़्यादा हो जाता है ये उसके प्रति बहुत ज़्यादा पॉजेसिव होते हैं। जैसे कोई छोटा बच्चा जब उसकी माँ किसी और बच्चे को उठा लेती है तो उस बच्चे को बुरा लगता है, उसी तरह से पैरट के साथ भी यही होता है कि अगर पैरट आपके साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग में है तो अगर आप किसी और को उतना प्यार करेंगे तो पैरट को ये चीज़ पसंद नहीं आती। तो काफ़ी पॉजेसिव होते हैं और इन चीज़ों से वो काफ़ी जेलस हो जाते हैं। तो ये जो बिहेवियर होता है ये काफ़ी अच्छा लगता है जब आप देखते हैं कि आपका बर्ड आपसे कितना प्यार करता है। पैरट जो होता है वो हाईली अटेंशन सीकर होता है, यानी कि उसको अच्छा लगता है कि अगर आप उसके ऊपर ध्यान दें। अगर आप उसको इग्नोर करेंगे या फिर जैसे आप मान लीजिए कहीं से घूम कर आ रहे हैं या अपने काम से लौट रहे हैं, लौट कर आकर अगर आप अपने पैरट से बात नहीं करेंगे तो इससे आपका पैरट काफ़ी अग्रेसिव हो जाता है। तो उसको अटेंशन काफ़ी अच्छी लगती है, वो चाहता है कि आप उसके ऊपर ध्यान दें, आप उसके लिए कम से कम दिन में दो घंटे ज़रूर निकालें। तो ये एक आपके पैरट का बिहेवियर होता है कि उसको अटेंशन बहुत अच्छी लगती है। दोस्तों, पैराकीट जो होता है वो काफ़ी प्लेफुल होता है, उसको खेलना काफ़ी पसंद होता है। अगर आपके पास टाइम है और आप उसके साथ अगर खेलेंगे, वक्त निकालेंगे तो आपका पैरट काफ़ी खुश रहेगा और आपको भी कभी कोई ऐसा मोमेंट नहीं आना देगा जहां आपको डलनेस महसूस हो। जब भी आप अपने पैरट के पास बैठेंगे आपको बहुत ही अच्छा एनर्जेटिक आप फील करेंगे, क्योंकि पैरट को अगर आप खाली बैठकर भी देखेंगे तो उसकी हरकतें काफ़ी अच्छी लगती हैं। दोस्तों, पैरट के अंदर एक और बिहेवियर होता है ब्लफ करने का, यानी कि धोखा देने का। अगर आज आपका पैरट बहुत खुश है और थोड़ी देर पहले ही आपसे बहुत प्यार से वो खेल के गया है, लेकिन पता नहीं उसका मूड कब स्विंग कर जाएगा और वो आपको काटने लगेगा। या फिर जैसे आप बाहर घुमाने उसको लेके जा रहे हैं, ओपन एयर में अगर आपका पैरेट रहता है तो आप उसको मान लीजिए रोज़ लेकर जाते हैं तो पता नहीं लेकिन कब आपका पैरेट उड़ जाएगा। तो ब्लफिंग की बहुत आदत होती है दोस्तों, ये बिहेवियर होता है पैरेट का। दोस्तों, पैरेट को कंधे पर बैठना काफ़ी अच्छा लगता है, ख़ासतौर से उसके कंधे पर बैठना बहुत अच्छा लगता है जिससे वो सबसे ज़्यादा करीब होते हैं, जिससे सबसे अच्छी उसकी बॉन्डिंग होती है। उनके कंधे पर बैठना तोते को काफ़ी अच्छा लगता है। आ, लेकिन ध्यान रखिए, शुरुआत में पैरेट जब भी आपके कंधे पर होगा तो वो कभी-कभी काट भी लेगा, तो आप अपने कान का और अपने गाल का विशेष ध्यान रखिए। लेकिन अब जैसे SHIVA को काफ़ी टाइम हो गया है तो SHIVA कभी काटता नहीं है, उसकी आदत काटने की बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन अगर आपके पैरेट के काटने की आदत है तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा। लेकिन ये उसका बिहेवियर है कि वो आपके कंधे पर बैठकर बहुत खुशी महसूस करता है। तो दोस्तों, ये हैं कुछ खासियत एक पैरेट के। तो आप जब भी पैरेट लें या अगर आपके यहाँ पर पैरेट है तो आपको उनको जानना ज़रूरी हो जाता है। तो वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा, और अगली वीडियो कुछ और डिटेल्स के साथ लेकर आऊँगी। तब तक के लिए मुझे और SHIVA को कर दीजिए बाय बाय।